हाय फ्रेंड, कैसे हो? आज हम kohra phool ka pakora बनाने का तरीका बताएँगे और इसे बचका भी बोला जाता है। आप इसे चावल के साथ भी खा सकते हो या सोजियान चटनी, टमाटो चटनी या फिर धनिए के चटनी के साथ भी आप खा सकते हो। बहुत ही स्वादिष्ट लगती है खाने में। इसे आप डीप फ्राई या सेलो फ्राई भी कर सकते हो। हम 10 से 15 फूल कोहरे का ले लिए हैं। इसे बीच वाले फूल को तोड़कर हटा लेना है, बीच वाले फूल को नहीं बनाएँगे। अब एक फूल को दो भाग भी कर सकते हो या आप एक भाग भी करके बना सकते हो। हमने सभी फूल को अच्छी तरह से चुनकर कीड़ा से भी देख लेना है, क्योंकि फूल में छोटे-छोटे कीड़े भी हो जाते हैं। हमने सभी को अच्छी तरह से चुनकर धोकर ले लेना है। फूल को ज़्यादा दबाकर नहीं धोना, क्योंकि फूल खुद सॉफ्ट होती है। हमने सभी को धोकर अच्छी तरीके से ले लिए हैं। अब इसमें हम एक बार और फिर से धोकर ले लेना है। इसे एक दो पानी से अच्छी तरह से धो लेना है। हमने सभी को धो के ले ली है। अब इसमें मिक्स करने के लिए हमें समा का चावल 2 से 3 घंटा भिगो कर ले लेना है। आप चाहे तो सूजी भी डाल सकते हो। अब हम इसमें मिक्स करने के लिए 2-4 हरी मिर्च ले लेंगे और समा के चावल, हरी मिर्च और समा के चावल को मिक्सी जार में डालकर इसे पीसकर पेस्ट बना लेना है। हमने पीसकर पेस्ट बना ली है। अब हमें इसमें मिक्स करने के लिए एक बड़ा बर्तन ले लेना है। हमने 2 से 3 चम्मच छोटे चम्मच बेसन ले ली है पकौड़े में डालने के लिए। 3 चम्मच बेसन ले ली है। स्वाद अनुसार नमक, आधी छोटी चम्मच, आधी छोटी चम्मच हल्दी पाउडर, आधी सब्जी मसाला, धनिया जीरा मरीच पाउडर मिक्स ले लिए थे। अब ये समा का चावल का पेस्ट, इसे अरवा चावल का पेस्ट भी बोल सकते हो, सभी को मिक्स कर लेना है। अब हम हल्की सी पानी डाल देंगे, ज़्यादा नहीं डालना है। घोल पूरा गाढ़ा होनी चाहिए। अब सभी फूल को अच्छी तरह से डाल देंगे। हमने सभी फूल को अच्छी तरह से डाल ली है। अब आप अपने अनुसार इसे में शेप देकर पकौड़े को फ्राई करना है। हमने लोहे के कढ़ाई में रिफाइन को पूरी अच्छी तरह से गरम कर ली है। हाई गरम करना है। उसके बाद सभी पकौड़े को आप गोलाई या चौलाई के शेप में बना सकते हो। हमने चौलाई के शेप में ही बनाए हैं। हमने सभी पकौड़े को डाल दी है। अब इसे दो मिनट लो फ्लेम पे सेकना है, हाई फ्लेम पे नहीं। हमने दो मिनट एक साइड से सेक ली है। अब तभी को एक बार पलट कर तीन मिनट के लिए एक साइड से फिर सेक देंगे। हमने सभी को पलट कर एक बार फिर सेक लेंगे। हमने सभी को पलट कर अच्छी तरह से सेक लगा ली है। अब इसे फिर एक बार हमने पलटकर सेक ली है। फिर से हम दोबारा दो मिनट के लिए एक बार फिर पलट देंगे एक साइड से, उसके बाद दोबारा फिर दूसरे साइड से भी पलटकर हमें फ्राई कर लेना है। अब पकौड़े पूरी अच्छी तरह से फ्राई हो गई है। अब हम इसे छान कर इसका हल्की सी हिलाकर हमें ले लेना ताकि इसका तेल अलग हो जाए। हमें सभी छलनी के मदद से हमने सभी पकौड़े को अच्छी तरह से छान ली है। अब पकौड़े, कोहरे का पकौड़े बनाने का तरीका अच्छा लगे तो लाइक, सब्सक्राइब, शेयर, अपना राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें। अगर पहली बार वीडियो देख रहे हैं तो बेल आइकन दबा दें। अगर वीडियो डालें तो सबसे पहले नोटिफिकेशन आपके पास पहुँचे। कोहरे का पकौड़ा बनाने का अगर वीडियो अच्छा लगे तो अपना राय कमेंट बॉक्स में ज़रूर लिखें।